अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Lazeez recipes. आज हम बनाने वाले हैं chicken nuggets, तो चलो बनाना शुरू करते हैं। chicken nuggets बनाने के लिए हमने ये दो सौ पचास ग्राम बोनलेस chicken ली है। हम इसको ग्राइंडर जार में डाल देंगे। हमने ये तीन ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं, इसके कॉर्नर्स को हमने कट कर लिया है। ब्रेड के स्लाइसेस को भी हम जार में डाल देंगे। हम इसमें डालेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून सोया सॉस, एक टीस्पून विनेगर और एक टीस्पून नमक। अब हम chicken और सारे इंग्रेडिएंट्स को पीस लेंगे। हमने chicken nuggets के मिक्सचर को पीस लिया है। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून जितना ऑयल और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इस तरह nuggets के शेप बना लेंगे। इस तरह हमने सारे nuggets बना लिए हैं। अब हम इस पे कोटिंग करेंगे। chicken nuggets की कोटिंग करने के लिए हमने तीन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, तीन टेबलस्पून मैदा, एक टीस्पून नमक और एक टीस्पून ओरिगैनो लिया है। सारे इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेंगे। ये हमने ओरिगैनो और फ्लोर का मिक्सचर रेडी कर लिया है। हमने एक अंडा लिया है, इसमें हम वन फोर्थ कप दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अब हम nuggets को आटे के मिक्सचर में डिप कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसको अंडे और दूध के मिक्सचर में डिप कर लेंगे। उसके बाद हम इसको कॉर्नफ्लेक्स में कोट कर लेंगे। कॉर्नफ्लेक्स को हमने क्रश कर लिया है। कॉर्नफ्लेक्स हम ज़रूरत के मुताबिक लेंगे। इसी तरह हम सारे nuggets को कोट कर लेंगे। अब हम nuggets को शैलो फ्राई कर लेंगे। अभी एक साइड से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसको पलटा के दूसरी साइड से फ्राई कर लेंगे।
दूसरी साइड से भी हम इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। nuggets अब फ्राई हो चुके हैं, अब हम इसको निकाल लेंगे। chicken nuggets बनके तैयार है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.